घमंडी राजा। एक बार एक राजा गौतमबुद्ध के पास आया। आश्रम में बहुत भीड़ थी। तभी राजा ने बुद्ध से आग्रह किया कि वह उनसे एकांत में कुछ कहना चाहता है। अब बुद्ध बोले, सर्वत्र एकांत है और तुम्हें जो बोलना है वह यही बोलो। तब राजा बोला कि मैं संन्यास लेना चाहता हूँ। यह सुनकर बुद्ध थोड़ा गंभीर हो गए। वे बोले कि तुम्हें संन्यासी होने के लिए और दीक्षा देने से पहले मेरी एक शर्त का पालन करना होगा। राजा ने कहा कि जब दीक्षा लेनी है और संन्यास्त होना ही है तो सब शर्तें मंजूर है। बुद्ध ने राजा को आदेश दिया कि अपने कपड़े और जूते उतारकर अपने राजधानी के राजमार्ग पर स्वयं को जूते मारते हुए चक्कर लगाकर आओ। अब राजा ने वही किया और उसके चले जाने पर शिष्यों ने बुद्ध से कहा कि जब हम दीक्षा लेने आए थे तब आपने ऐसी कठोर शर्त नहीं लगाई थी और आप स्वयं करुणा अवतार है, फिर राजा के साथ ऐसा कठोर व्यवहार क्यों? जब तुम लोग संन्यास लेने आए थे तो तुम्हारे अहंकार बहुत बड़ा नहीं था, इसलिए तुमसे द्वार द्वार भिक्षा मांगकर ही काम बन गया था, पर यह तो राजा है और इसका अहंकार भी बड़ा है, इसीलिए महारोग की दवाई भी अधिक शक्तिशाली होनी चाहिए। और राजा जब इस दशा में अपने ही प्रजा के सामने से गुजरेगा तो उसका अहंकार खत्म हो चुका होगा। राजा ने शाम तक शर्त पूरी कर ली और बुद्ध के पास आकर कहने लगा, तथागत मुझे दीक्षा देकर अब तो संन्यास्त करे। तभी बुद्ध ने राजा के सर पर मुकुट रखा और कहा कि अब तुम्हें संन्यास लेने की जरूरत नहीं है, है अब तुम जाओ और स्वामी भाव छोड़कर सेवक भाव से राज्य करो। सीख। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कभी भी जीवन में ज्यादा घमंडी नहीं बनना चाहिए, क्योंकि वही हमारे दुख और असफलता का कारण होता है।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।